जोई बद्रा अकजर असाम राज्य के एक महान व्यक्ति जिसने बहुत सारे ट्रैबल्स लोगों के जीवन में परिवत्तन लाया है एक राज नितिक किया जिसने नौटकचर हिल्स के बैकवर्डनेस को उठाया था वो व्यक्ति जिसने असाम विधान सबा में कही विपागों को संबाला था और बोड़ो साहित्य सबका संस्थापक भी है आज हम उसी महान व्यक्ति जोई बद्रा हक्जर के बारे में जानेंगे नमस्ते दोस्तों बहुत स्वागत है आप सबी काति ट्राइबल बॉई चैनल में जोई बद्रा हक्जर का जन्म 2 एप्रिल 1914 में हफ्लों के सामने एक छोटा सा गाउ ननडिसा गाउ में हुआ था उसके फित्या थे हैस्वराम हक्जर और माटा रिंगलाइडी हक्जर हाला कि उसकी स्कूल में दाखिला उम्रा में बर्रे ही देर से हुई लेकिन पराई की प किया गया बाद में वहां से पास होने के बाद शिलोंग चले गई और मैत्रिक शिलोंग की गवर्मेंट हाई स्कूल से फास दिविजन लेकर पास किया बाद में उसने इंटर्मीडियेट आर्ट्स कोटन कोलेज से कंप्लीट किया 1936 में और बैचलर आर्ट्स इंग्लिश ओ माहसाओ से पहला व्यक्ति वना ग्रेजुएट होने वाला जब वो कॉलेज में थे तब उसने नौटकचर हिल्स के दिमासा यूट को लेकर एक प्रोग्रेसिव यूट और्गनेशन बनाया हिम्सकंगराउनी डॉल के नाम से जिसका उद्देश्य धर्मदिक्स चंजातियो को एक दिशा देना था वो जिले से पहले ग्रेजुएट थे इसलिए उसे एपॉइन्मेंट एसिसेंट जोलर की रूप में किया गया और नोगाउन में पोस्क किया गया लेकिन वो लंबे समय तक उसकाम में नहीं रहे उसकी घर से फोन आने के बाद वो अपनी जिले आकर म सब्सक्राइब से इमासर लोगों को शामिल करना चाहते थे यूद्न में लेकिन जोई बादरा हकजर ने विरोवत किया उन मासूम ट्राइबल्स को जबरदस्ति भर्ति करने के खिलाब जिसका नतीजा एस जियो जॉन फेरी को गुस्ता आ गया और जेवी हकजर को गिरिफ 44 में और वहां पर भारत के सवतानतता होने तक काम करते रहे और बाद में भारत के सवतानतता होने के बाद इन्टियन AIRFORTS की नौकरी उसने छोड दीMayasao या नौककचर हिल्स में वापस लॉट आए और आके महूर में सबाद बाद में महूर के सामने एक नया निवास बना कर रहने लगे बाउजन के नाम से यानि की पहला सपना या पहला ख्वाब 1950 में जेवी हकजर राजनीती में कुसे और उसी साल उसकी विवा निरूपमा हकजर नामक से हुई सन 1952 में लेट डी होचाई को चुनाव में हरा कर उसने अपना पहला चेनरल इलेक्षन में चीत हासिल कर ली और डिस्रिक काउंसिल में एक्जेक्रिटिव मेंबर बन गया बात में जेवी हकजर और उसकी प्रत्तिनी निरूपमा हकजर दोनों ने मिलकर जिले की भूमी का निवाई सर्वजनिक जीवन में जेवी हकजर और सुनराम्ठ होसेन दोनों ने मिलकर बोरो साहित्यसाबा की स्तापना की 1952 में और जेवी हकजर भिष्णु मेदी केविनेट में पारलेमिंटरी सेक्रितरी भी बना और सन 1955 में वो डेपुटी मिनिस्टर पी डाबलूडी का इंचार्ज बना और कुछ नए सर्वो का निर्मान किया सन 1957 के चुनाब में जेवी हकजर नहीं जीट पाए लेट हमदन मोहान हफलोंगबर के खिलाफ लेकिन सन 1972 में वो फिर से विजह होकर विधान साबा में वापस लॉड आये और केबिनेट मिनिस्टर इंचार्ज अब एडुकेशन बना आसाम के मुख्य मंतरी बिमाला प्रसाद चलिहा के दोरन जेवी हकजर आसाम के पहले ट्राइवल MLA बने जिसे ऐसा प्रेस्टिजियस पोर्टफोलियो सोपा गया था समाजिक और संस्कृतिक संगाथनों के साथ खुटको जोरते हुए शिक्षा मंतरी की रूब में जेवी हकजर ने जनता की कल्यान को सुनिक्षित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी जेवी हकजर की परसनेलिटी एड्मिनिस्टेटर से ज़ादा फिलोसोफर की तरह थी उसकी भाषन और बाते को बहुत सरे विद्वानों भी एक्सेप करती थी उस समय के आसाम की मुख्य मंतरी विमाला प्रसाद चलिया अक्सर विधान साबा में और बाहर दोनों जगा जेवी हकजर की तारीफ क्या करते थी अपने समय में जोई बद्रा हकजर ने अपने सर्बोजनिक जीवन की सच छावी को बरकारा रखा था यहां तक कि उसकी ओपोजिशन मेंबर्स उसकी खिलाफ कोई आरोब लाने की हिम्मत नहीं करती थी ओपोजिशन पार्टीज भी उसकी बेताक कार्याओं पर उंगली उठाने से कत्रा थी थे एक दयालू मंत्री होने के साथ साथ जेवी हकजर एक नियाई की खादिर किसी भी हद तक जाने वाले व्यक्ति थे इसलिए उसे उसकी नियाई दिलाने की त्रिद्धा के लिए भी लोग जानते हैं लेकिन उसे एक सोच हमेशा सताथी थी कि उसकी जिले की लोग और बाई भन एक ऐसी जगा पर रहे रहे थी जिसकी अर्थव्यवस्था और बहारी बर्ती दुनिया के लोगों से कितने पीचे थे उसका सपना था कि वो अपनी लोगों को बैकवार्टेस से उठाए और उसकी यही सोच उसकी जीवन का लक्षबन गया अपने आराम को ना सोचते हुए उसने निरंतर अपने लोगों के लिए संकल्प के साथ काम किया उसने पोबर्टी को हठा कर खुशाली लाने के लिए हर्ज जरूरत मन प्रयास की उसने सरकार से पहल की कि पहारी जिले की ग्रामीन शेतर के अर्थव्यवस्ता को उठाने के लिए वो अपने जिले की करीब ग्रामीनों की कल्यान से इतना चिंतित था कि उसके अनुरोद पर शिलोंग के प्रसिद्ध मेडिकल प्रैक्टिशनर हफलोंग आकर पैशन को देखे उनके खुद की प्रोफेशनल लॉस होने के बावुजूद राजदानी शिलोंग में रहने के बावुजूद वो व्यक्ति हमेशा जरूरत मन लोगों के बारे में सोचते थे और फिच्रे नॉट काचर हिल्स की जरूरत मन लोगों के समस्या के बारे में सोचा था सन 1970 में जेबी हक्जर फिर से एलेक्शिन जीता और इस बार उसे केबिनेट मिनिस्टर ट्राइवेल एरियस और डेवलोप्मेंट माइनोरिटिस और कल्चर को संभालने के लिए नुक किया गया और सन 1922 में जेबी हक्जर चौती बार MLA बना और उसे नुक किया गया बेटिनरी और एनिमेल हजबेंडरी समभलने के लिए ये भी हक्जर एक सची मिसाल है सदा जीवन और उच्ची विचार जीवन जीने का उसे सभी लोग प्यार करते थे चाहे ट्राइवेल हो या नॉन ट्राइवेल जिले और विबन जन जातियों कि जीवन में परिवत्तन लाने वाले इस महान व्यक्ति का देहन 18 जुलाई 1973 में हो गया तो ये थी खाहनी जोई बद्रा हक्जर का अगर आप इसके बारे में डिटेल्स में पढ़ना चाते हैं तो मैंने निचे लिंक दे दिया है आप वहाँ जाके पर सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कर देजे वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि जब भी मैं एसे ट्राइबल से जुरे हुए वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन्स मिलती रहें धन्यवाद